एग्ज़ाम की तैयारी तो सब लोग बहुत अच्छी तरीके से करते हैं, पूरी तैयारी होने के बावजूद भी जब एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स नहीं आते हैं तो सबसे बड़ी डिसअपॉइंटमेंट वहाँ पर होती है। मार्क्स इसलिए कम नहीं आते कि आपकी जो तैयारी है वो कहीं कम रह गई है, बल्कि मार्क्स इसलिए कम आते हैं क्योंकि आपको पता ही नहीं होता कि एग्ज़ाम की Copy में लिखना कैसे है। आज के इस वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि एक एग्ज़ाम की Copy या फिर एक Board Exam कि Copy किस तरीके से लिखी जाए ताकि आपको बेटर मार्क्स मिल सके। सबसे पहली चीज़ आपको याद रखनी है, जब आप किसी भी एग्ज़ाम को देने जा रहे हैं तो आपको जो Copy मिलती है उस Copy में आपको Proper Margin खींचना है। कई बच्चे तो Margin ही नहीं खींचते और कई बच्चे जो Margin खींचते हैं वो बहुत बड़े-बड़े Margin खींच देते हैं। तो Margin खींचना ज़रूरी है और Proper Margin खींचना है, बहुत बड़े Margin नहीं खींचना है। Margin खींचना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि आपकी जो Copy है वो बंडल्स बनाकर ले जाई जाती है और ट्रांसपोर्टेशन में यहाँ वहाँ रखने के दौरान कई बार क्या है साइड से कॉपीज़ फट जाती हैं, तो आपने जो लिखा हुआ है वो सेफ रहे, वो ना फटे, इसलिए Margin बहुत ज़रूरी होता है। अब Margin खींचना कैसे है? आपकी जो Copy है उसमें बिल्कुल छोटे से Margin, एक अपने हिसाब से जो Proper Margin खींचना चाहिए उतना ही रखना है आपको, बहुत बड़े-बड़े Margin नहीं खींचने हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो आपको यही याद रखनी है कि Copy में Margin ज़रूर खींचे, लेकिन Margin प्रॉपर होना चाहिए। दूसरी चीज़ है कि आपको Copy में Cutting नहीं करनी है और ओवर राइटिंग नहीं करनी है। Cutting और ओवर राइटिंग का भी जो Copy चेक कर रहे हैं उनके ऊपर गहरा प्रभाव पड़ता है। कई बच्चे क्या करते हैं, कोई Cutting हो गई, जैसे किसी ने कुछ वर्ड लिखा है, अब कुछ गलत हो गया, इसकी जगह कुछ और लिखना था, तो वो बहुत ज़्यादा काट देते हैं, बहुत बुरी तरीके से काट देते हैं। तो ऐसे नहीं काटना है आपको। कई बार अगर Cutting हो भी जाती है तो आपको क्या करना है, सिंपल एक स्ट्रोक लगाना है। ज़्यादा अगर इस तरीके से काटेंगे आप तो वो भद्दा लगने लगता है और जो अटेंशन है वो सीधे वहीं पर जाती है, तो इसका एक बुरा इंप्रेशन जाता है। आपको Copy के पहले और दूसरे पेज में तो Cutting बिल्कुल ही नहीं करनी है, कोशिश करना है कि Cutting ना हो। अगर होती भी है तो आपको सिंपल एक स्ट्रोक लगाना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और वाइटनर को ना ही यूज़ करें तो अच्छा है, क्योंकि उससे भी जो अटेंशन है वो आपकी Cutting की तरफ जाती है। तीसरी चीज़ आपको याद रखनी है, जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर आपको diagram ज़रूर बनाना है। अगर एक नंबर का क्वेश्चन है और छोटा सा अगर उसमें कोई diagram है तो वो आपको ज़रूर बनाना है। कई बच्चे क्या करते हैं, केवल एक नंबर के क्वेश्चन में केवल डेफिनेशन लिख देते हैं, diagram नहीं बनाते हैं। तो आपको जहाँ पर ज़रूरत है वहाँ पर diagram बनाना है। Diagram बनाने से भी एक अच्छा इफेक्ट जाता है, जो Copy चेक कर रहा है उसके ऊपर आपको बेटर मार्क्स उसमें भी मिल सकते हैं। चौथी चीज़ आपको जो याद रखनी है कि आपने जो वर्ड्स लिखे हैं उनमें प्रॉपर गैप हो। कई बच्चे ऐसा करते हैं कि सारे वर्ड्स को बहुत घुसा घुसा के लिख देते हैं, बहुत बहुत पास पास लिख देते हैं, जिस वजह से Copy में जो लिखा हुआ है वो पढ़ने में काफ़ी मुश्किल होती है। अब जो ये बोर्ड एग्जाम्स की Copy होती हैं, जो ये Copy चेक करते हैं उन्हें हर Copy का कुछ ना कुछ पैसा मिलता है और बहुत कम पैसा मिलता है, तो उनकी ये कोशिश होती है कि एक दिन में कितनी ज़्यादा Copy चेक कर दी जाए। और अगर आप इस तरीके से घुसा घुसा के लिखेंगे, बहुत टाइट लिखेंगे, तो होता क्या है कि Copy चेक करने में काफ़ी डिफ़िकल्टी आती है, तो वो ऐसे ही Copy चेक कर देते हैं और मार्क्स कटने की जो संभावना है वो ऐसे में ज़्यादा हो जाती है।
और एक चीज़ और याद रखनी है आपको, जब भी आप कोई क्वेश्चन कंप्लीट करें, जैसे आपने यहाँ पर एक क्वेश्चन कंप्लीट कर दिया तो हर क्वेश्चन के बाद कम से कम दो लाइन ज़रूर छोड़ें। हर क्वेश्चन के बाद दो लाइन आपको ज़रूर छोड़नी है, जिससे सारे क्वेश्चंस जो हैं वो सेपरेट नज़र आएँ। राइटिंग का भी ध्यान रखना है, लेकिन राइटिंग आपकी जैसी है वो चल जाएगी, लेकिन जो Words हैं उनके बीच में proper space हो और हर क्वेश्चन के बाद आपको दो लाइन ज़रूर छोड़नी है। ये चीज़ आपको याद रखनी है। पांचवी बात आपको ये याद रखनी है कि जब भी आप किसी लॉन्ग क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें तो उसमें जो मेन चीज़ है, जो मेन बात है उस क्वेश्चन की, तो उसको आप अंडरलाइन ज़रूर करें। अंडरलाइन करने से क्या होता है, जो अटेंशन है वो इस मेन पार्ट पर जाती है। तो जो Copy आपकी चेक कर रहे हैं वो सीधे उस लाइन को देखेंगे और उनको पता चल जाता है कि आपने पूरा आंसर सही से लिखा है। उन्हें पूरा आंसर पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इस वजह से क्या है, आपकी जो और मिस्टेक्स हैं वो भी छुप जाती हैं। तो आपको यही करना है, अगर कोई लॉन्ग क्वेश्चन है तो उस लॉन्ग क्वेश्चन में जो आप डेफिनेशन वगैरह इंक्लूड करते हैं तो उन डेफिनेशन को आप अंडरलाइन ज़रूर करें। अंडरलाइन करने से आपको ज़रूर फ़ायदा मिलता है। अगली बात आपको ये याद रखनी है कि लॉन्ग क्वेश्चन हो या शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हो, उसका जो भी आप आंसर दे रहे हैं तो उन्हें आप पॉइंट बाय पॉइंट दें। कई बच्चे क्या करते हैं, जैसे सोशल साइंस हो गई या फिर कोई ऐसा सोशल साइंस रिलेटेड सब्जेक्ट हो गया और जिसमें पैराग्राफ में आंसर लिखा जाता है, तो बच्चे क्या करते हैं, पूरा पैराग्राफ लिख देते हैं। और पैराग्राफ लिखने में परेशानी तो कोई नहीं है, लेकिन जो चेक कर रहा है उसको उसको पढ़ने में काफ़ी परेशानी होती है। तो आपको ये करना है कि अगर उस क्वेश्चन का आंसर पॉइंट बाय पॉइंट लिखें आप तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो कोई भी अगर लॉन्ग क्वेश्चंस हो या शॉर्ट आंसर टाइप भी क्वेश्चन हो तो आप उसको पॉइंट बाय पॉइंट ज़रूर लिखें। और लास्ट बात आपको ये याद रखनी है कि अगर time है तो आप Objective Questions को ज़रूर पूरा उतारें। पूरा उतारने से काफ़ी फ़ायदा रहता है, लेकिन अगर time नहीं है तो आप ऐसे भी कर सकते हैं कि फर्स्ट का ए, फर्स्ट का ए, सेकंड का बी, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अगर time है तो आप Objective Questions को पूरा लिखें। इस तरीके से लिखने से परेशानी ये होती है कि जो Copy चेक कर रहे हैं उन्हें बार बार क्वेश्चन पेपर की तरफ देखना पड़ता है, फिर आपके आंसर की आंसर की तरफ देखना पड़ता है, तो उसमें time ज़्यादा लगता है। अगर आप Objective Questions को पूरा उतारते हैं तो उससे आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। ये सारी टिप्स थी जिनको आप फॉलो करके एग्ज़ाम में बेटर परफॉर्म कर सकते हैं और अट्ठानवे परसेंट मार्क्स भी ला सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और आप चाहते हैं इसी तरीके की इन्फॉर्मेशन आपको आगे भी मिलती रहे तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं ताकि आपको इसी तरीके के वीडियोस आगे भी मिलते रहें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।